नमो नारायण, जय गौ माता, वंदे मातरम। आप भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, सत्य को कहने के लिए किसी शपथ की जरूरत नहीं होती है और नदियों को बहने के लिए किसी पथ की जरूरत नहीं होती। जो बढ़ते हैं जमाने में अपने मजबूत इरादों के बल से, उन्हें मंजिल पाने के लिए किसी रथ की जरूरत नहीं पड़ती है। ओम नमो नारायण, ओम नमो। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, नौ ग्रहों राजकुमार के पद पर आसीन बुधदेव का 19 जुलाई 2024 को रात्रि बीस यानी रात्रि आठ बजकर चालीस मिनट पर राशि परिवर्तन हो रहा है। बुधदेव अपने मित्र ग्रह देवता सूर्यदेव की राशि सिंह में प्रवेश करेंगे। 5 अगस्त को बुधदेव singh rashi में वक्री होंगे और 22 अगस्त को बुधदेव वक्री अवस्था में कर्क राशि में प्रवेश करेंगे और 28 अगस्त को वो मार्गी होंगे। 4 सितंबर को पुनः बुधदेव singh rashi में प्रवेश करेंगे। वक्री और मार्गी का क्या प्रभाव रहेगा, इसकी चर्चा मैं दूसरे वीडियो में करूंगा। singh rashi में बुधदेव का 12 राशियों पर क्या प्रभाव रहेगा, क्योंकि बुद्धि व्यापार के कारक है बुधदेव, हमारी कम्युनिकेशन के कारक है बुधदेव, और नौ ग्रहों में चंद्रदेव के बाद कोई ज्यादा गतिशील है तो बुधदेव है, इसलिए मानव जीवन पर बुधदेव का एक विशेष प्रभाव है। और बुधदेव ये एक महीना विशेष परिस्थितियों में संचरण करेंगे, 12 राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इसलिए वीडियो आपके लिए बड़ा उपयोगी रहेगा। मैं ज्यादा समय नहीं लूंगा, खाली आपसे कहना चाहता हूं कि बुधदेव singh rashi में आ रहे हैं, उनकी मित्र राशि है, आपको क्या मिलेगा? सबसे पहले मैं बात करूंगा मेष राशि। मेष राशि वालों के लिए बुधदेव तीसरे और छठे भाव के स्वामी होकर पंचम भाव singh rashi में संचरण करेंगे और पंचम भाव में गोचर करके वो आपको पंचम भाव संबंधी अनुकूल फलों की प्राप्ति कराएंगे। यदि आप विवाहित है तो बुधदेव यहां संतान सुख की प्राप्ति का संकेत दे रहे हैं। आप अविवाहित है तो जीवन साथी की तलाश समाप्त होगी और कोई जीवन साथी मिलेगा। शिक्षा से जुड़े जातकों को अच्छा लाभ मिलेगा। प्रयासों को लेकर अधिक उत्साहित रहेंगे। कंपटीशन में सफलता मिलेगी। बुधदेव का पंचम भाव में संचरण आपकी सोच समझने की शक्ति में सुधार लाएगा। निर्णय क्षमता मजबूत होगी, पढ़ाई में मन लगेगा, कामकाज से संबंधित नए नए इन्हें इनोवेटिव आइडियाज आपके दिमाग में आएंगे, जिसको पूरा करने के लिए आप बहुत मेहनत करेंगे और आपको सफलता भी मिलेगी। आपकी सोच, आपकी कार्यक्षमता, आपकी कार्यकुशलता में बढ़ोतरी होगी। पंचम भाव संतान है, बुद्धि है, आपके निजी संबंध है। बुद्धदेव तीसरे भाव के स्वामी पंचम भाव में विराजमान है। सास और पराक्रम में वृद्धि होगी। कार्य व्यवसाय से जोखिम उठाने का लाभ मिलेगा।
किसी प्रभावशाली व्यक्ति का साथ मिलने से आजीविका के क्षेत्र में विस्तार होगा, सामाजिक कार्य में रुचि बढ़ेगी, सामाजिक और राजनीतिक वर्चस्व बढ़ेगा, यश की प्राप्ति होगी, मनोनुकूल लाभकारी यात्राओं का योग है, लेकिन बहुत जरूरी है अपनों से, छोटे भाई बहनों से तालमेल बना के रहेंगे तो अच्छा रहेगा। बुधदेव का singh rashi में संचरण मेष राशि वालों के लिए अमूमन ठीक नजर आ रहा है। फिर भी कहीं कोई परेशानी हो तो लगातार 19 जुलाई से लेकर 7 दिन तक गुड़ और तिल की रेवड़ियां 9 वर्ष की कम आयु को कन्याओं को बांट दीजिएगा। ओम ब्राम ब्रीम ब्राम श बुधाय नमः और ओम क्राम क्रीम क्राम श भौमाय नमः। मंगलदेव और बुधदेव के बीज मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। यदि कहीं पारिवारिक जीवन में या वैवाहिक जीवन में परेशानी है तो किसी विवाहित स्त्री को हरी चूड़ियों का दान देना उत्तम रहेगा। न बढ़ाए। और बात करते हैं वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों को बुधदेव दूसरे और पंचम भाव के स्वामी चतुर्थ भाव singh rashi में संचरण करेंगे। बुधदेव का ये संचरण आपको परिवार के साथ अच्छा संबंध व्यतीत करने का मदद करेगा, परिवार के साथ बैठने का मौका मिलेगा, परिवार में समन्वय रहेगा, हर्षोल्लास में परिवार के साथ समय व्यतीत होगा, व्यवसाय परिवर्तन कर सकते हैं, आपकी इच्छा शक्ति में बढ़ोतरी होगी, कार्य क्षेत्र में किए गए कठिन परिश्रम का अनुकूल परिणाम प्राप्त होगा। इस समय ऐसे कार्य जिसमें आप स्वयं को अथवा अपने बिजनेस को रिप्रेजेंट करने का आपको मौका मिलेगा, यानी प्रेजेंटेशन कोई है तो सफलता में चार चांद लग जाएंगे। छात्रों के लिए समय अनुकूल रहेगा, बौद्धिक स्तर का विकास होगा, एजुकेशन और करियर और कारोबार के क्षेत्र में छात्रों और युवाओं को पूर्ण सफलता और लाभ मिलेगा। बुधदेव दूसरे और पंचम भाव के स्वामी होकर चतुर्थ भाव में विराजमान है, अपनी वाणी के वाक्पटुता के सारे लाभ अर्जित करेंगे। आपकी बोलने की क्षमता बड़ी मजबूत है, आपका कम्युनिकेशन स्किल बहुत अच्छा रहेगा, आपकी वाणी का सकारात्मक प्रभाव दूसरों पर पड़ेगा, जिसका लाभ आपको बिजनेस में मिलेगा। घर परिवार और संतान का भरपूर सहयोग आपको मिलेगा। बुधदेव के पंचम भाव के स्वामी होने का नई सामाजिक संबंधों का इजाफा होगा। घर परिवार सुख क्षणों की प्राप्ति होगी, परिवार के सदस्य साथ बैठने का मौका मिलेगा। बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए हाई अथॉरिटी से बात भी कर सकते हैं। मार्केटिंग, ट्रेडिंग, क्वालिटी कंट्रोल से संबंधित आजीविका के क्षेत्र में सफलता के पूर्ण अवसर है। आप चाहते हैं कि आपके लिए और बुधदेव अच्छा फल दे वृषभ राशि वालों, तो गौशाला में श्रद्धानुसार ज्वार का दान दे दीजिए, बहुत उत्तम रहेगा। साबुत मूंग किसी गरीब निर्धन विधवा स्त्री को दान में देना भी उत्तम रहेगा बुधवार के दिन। नवनयन बात करते हैं मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले बुधदेव लगन और चतुर्थ भाव के स्वामी होकर तीसरे भाव singh rashi में गोचर करेंगे। आर्थिक धन कोष में वृद्धि होगी, आय के साधन बढ़ेंगे, कारोबार को नई दिशा देने में घर परिवार का सहयोग मिलेगा और आप स्वयं को शारीरिक रूप से स्वस्थ रखने में भी खासी रुचि बढ़ेगी। मतलब आप स्वयं अपने आप को तंदुरुस्त रखेंगे। आप इस समय आप खेल कूद, व्यायाम जैसी गतिविधियों में भाग लेगा। आप इस समय जिम जाने की सोचेंगे, मॉर्निंग वॉक भी करेंगे। समय अच्छा है, आप, आप सक्रिय रहेंगे। आप अपने दोस्तों और परिचितों के साथ लंबी दूरी की यात्रा भी कर सकते, छोटी मोटी यात्राएं, लंबी दूरी की यात्रा भी कर सकते। मैनेजमेंट और फाइनेंस की लाइन में प्रयासरत विद्यार्थियों के लिए विशेष सफलता मिलेगी।
आपका अपने भाई बहनों के साथ रिश्ता मजबूत होगा। अपने कई कार्यों को पूरा करने में उनसे सहयोग भी मिलेगा। पारिवारिक जीवन सुखमय रहेगा, दाम्पत्य सुख अच्छा रहेगा, जीवन साथी से जो मतभेद है वो दूर होंगे और सुख और सौहार्द में वृद्धि होगी। माता के साथ संबंधों में सुधार होगा, मजबूत रिश्ता बनेगा। मिथुन राशि वाले बुध लग्नेश है, व्यक्तित्व में निखार आएगा, कार्यक्षेत्र में आपकी छवि सुधरेगी, कार्यकुशलता बढ़ेगी, कार्यक्षेत्र में सकारात्मक परिणाम मिलेंगे, लोगों पर आपका अच्छा इंप्रेशन रहेगा, कारोबार में सोशल नेटवर्क में अच्छा लाभ मिलेगा, नए दोस्त बनेंगे। लेखन, साहित्य संपादकों के लिए, मीडिया के लिए, कला के क्षेत्र में भाग्यवर्धक समाचार है। युवाओं को खेल के मैदान में कुछ अच्छा करने का मौका मिलेगा। व्यापार में जो लोग हैं उन्हें सफलता और लाभ मिलेगा और व्यापारी यात्रा लाभदायक रहेगी। क्या करें? प्रत्येक बुधवार को श्रद्धानुसार इलायची लोगों में बांटेगा, उत्तम रहेगा। किन्नर को हरे वस्त्रों का दान देना शुभ रहेगा और घर में सुबह और शाम कपूर जलाना लाभकारी रहेगा। नमन बात करते कर्क राशि। कर्क राशि वाले बुद्धि द्वादश और तीसरे भाव के स्वामी होकर दूसरे भाव singh rashi में संचरण करेंगे। युवा और विद्यार्थियों के लिए समय कैरियर, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय के हिसाब से उत्तम रहेगा। हर विषय को समझने और याद करने में सक्षम होंगे और नौकरी और काम में रुचि की वजह से धन लाभ अच्छा रहेगा। आपको सोचने और समझने की नई शक्ति प्रदान होगी। आपका संचार कौशल वृद्धि होगा, लेकिन आपके खर्चों में भी बढ़ोतरी हो सकती है, इस पर ध्यान दीजिएगा। गजट पर ज्यादा खर्चा नहीं हो, ध्यान रखिएगा। लेकिन आपके परिवार के संबंध बेहतर होंगे, घर परिवार का साथ मिलेगा। यदि आप किसी पारिवारिक व्यवसाय से जुड़े हैं तो आपके लिए समय अनुकूल है। पारिवारिक सदस्यों का सहयोग अच्छा रहेगा, साथ ही उनके साथ बेहतर तालमेल की वजह से बड़े व्यवसायिक निर्णय लेने में मदद मिलेगी। ये निर्णय आपके कारोबार के विकास के लिए फायदेमंद होंगे, पर खर्चों पर अंकुश रखना होगा। किसी से भी झूठी उम्मीद नहीं रखें, उतना ही आश्वासन दें जितना निभा सके। छोटे छोटे मुद्दों को लेकर विवादों में ना पड़े। विलासिता पर धन खर्च नहीं, उस बात पर ध्यान दें। सोच समझ कर बोलो और सोच समझ कर निर्णय लें। क्या उपाय करें? हर रोज हर रोज पानी में थोड़ा सा कच्चा दूध मिला लीजिए। ओम श्राम श्रीम श्रम स चंद्रमा से नमः, इस बीज मंत्र का जाप करते ब्रह्म मुहूर्त में पीपल के वृक्ष में जल चढ़ाए। बुधवार की रात एक जटा वाला नारियल सिराने रखे और प्रातःकाल गणेश जी के मंदिर में चढ़ा कर आ जाए, बहुत अच्छा उपाय रहेगा। नमन बात करते हैं singh rashi. singh rashi वालों के लिए बुध एकादश और दूसरे भाव के स्वामी होकर लगन भाव singh rashi में गोचर करेंगे। सामाजिक सरोकार बढ़ेगा, समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, घर परिवार का वातावरण सुखद रहेगा, जीवन साथी साथ रिश्तों में प्रगाढ़ता आएगी, परिवार के साथ किसी मनोनुकूल जगह पर घूमने फिरने का मौका मिलेगा। singh rashi वालों बुधदेव का लगन भाव में गोचर कारोबार के लिहाज से उत्साहवर्धक रहेगा। आपके व्यक्तिगत जीवन में निखार आएगा, कार्यशैली में सुधार होगा, आपके साहस में वृद्धि होगी, आपको अपने हर निर्णय को तेजी से लेने में मदद मिलेगी, आपकी बातचीत करने का ढंग सकारात्मक रहेगा और कारोबार में आगे बढ़ाने के लिए व्यवहार आपके लिए उत्तम रहेगा। आपकी लोकप्रियता में वृद्धि होगी, आपका कन्विंसिंग पावर बहुत मजबूत होगा, जिसका लाभ व्यापार में अच्छी डील करने के लिए मिलेगा। आपको एक से अधिक स्रोतों से धन कमाने की सफलता मिलेगी। पूर्व में किए गए प्रयासों के दौरान पूर्व में किए गए प्रयासों से इस समय आपको लाभ अर्जित करने का मौका मिलेगा। आप अपने कार्य में सफल बिजनेस के रूप में अपनी पहचान बनाने में सफल रहेंगे। संपर्क सूत्र बढ़ेंगे जिनका भरपूर लाभ मिलेगा। आपका व्यवसाय साझेदारी में है तो पार्टनरशिप में व्यवसाय करते हुए अप्रत्याशित लाभ की प्राप्ति होगी। यदि आप कोई नया व्यवसाय शुरू कर सकते हैं, ऐसा समय भी है। जो लोग राजनीति में है, मीडिया में है, विज्ञापन में है, फिल्म इंडस्ट्री में है, समय बड़ा अनुकूल है, लाभदायक है। क्या उपाय करें? हर रोज सुबह और शाम तुलसी के पौधे में दीपक जलाएं और जल अर्पित करें, बहुत लाभ मिलेगा। सुबह सुबह जल अर्पित करें, शाम को दीपक जलाएं और वहीं बैठकर ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। और गाय को हरा चारा चला खिलाना भी बड़ा लाभकारी रहेगा। नमन। और बात करते हैं कन्या राशि। कन्या राशि वालों के लिए बुध दसम और लगन भाव के स्वामी होकर द्वादश भाव singh rashi में संचरण करेंगे। यदि आप नौकरी में समय अनुकूल है, मल्टीनेशनल कंपनियों में कार्यरत लोगों के लिए समय पूर्णता उनके पक्ष में शुभ अवसर मिलेगा और आर्थिक स्रोतों में वृद्धि होगी। इस दौरान आप मेहनत और परिश्रम से अच्छे कार्य करेंगे, उचित प्रोत्साहन भी मिलेगा। आपको अपने निजी जीवन या व्यवसाय से संबंधित देश विदेश की यात्राओं का योग भी है और लाभ भी है। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से कन्या राशि के जातकों के लिए विशेष सावधानी की आवश्यकता नजर आ रही, ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता कमजोर हो सकती है और बीमारी हो सकती है। चिकित्सा में लापरवाही नहीं करें। स्वास्थ्य को लेकर सतर्क, प्राकृतिक जीवन शैली अपनाएं, बाहर के खान पान से बचे, घर का शुद्ध और सात्विक भोजन करें। वैसे परिवार का साथ अच्छा मिलेगा, लेकिन घर परिवार में शांति बनाए रखने के लिए आवश्यक है किसी भी लड़ाई झगड़े को ज्यादा तुल नहीं दे, तर्क वितर्क से बचे तो अच्छा रहेगा। कन्या राशि वाले लोगों के लिए बुधदेव का बारहवें भाव में गोचर कारोबार के लिहाज से थोड़ा सा इस बात का संकेत है कि विवादित सौदों में पूंजी निवेश नहीं करें। व्यवसायिक निर्णय बहुत ही विवेकपूर्ण होकर ले, जल्दबाजी में कोई निर्णय नहीं ले, अन्यथा बिजनेस में नुकसान हो सकता है। आपके गलत निर्णय की वजह से कारोबार में घाटा हो सकता है। अच्छा होगा किसी प्रकार का बदलाव या निवेश बिना पारिवारिक रजामंदी के न करे तो अच्छा रहेगा। ताते पाव पसारिए जाते लंबी सोड़, सामर्थ्य को देखकर खर्च करें तो अच्छा रहेगा। अपने खर्चों पर नियंत्रण रखें। आयात और निर्यात और विदेशी व्यापार से जुड़े लोगों के लिए अच्छे परिणामों का संकेत है। कार्यक्षमता में वृद्धि होगी, धन में बढ़ोतरी होगी, नए ग्राहक संपर्क में आएंगे और व्यवसाय व्यवसाय में बढ़ाने का मौका भी मिलेगा। नमस्कार। क्या उपाय करें? बुधवार दिन श्रद्धानुसार साबुत मूंग किसी गरीब जरूरतमंद महिला को दान में देना उत्तम रहेगा। और हर रोज सुबह शाम घर के पूजा स्थान में शुद्ध देसी घी का दीपक जलाए, विष्णु अष्टोत्तर नामावली का पाठ करें, कष्ट और परेशान से छुटकारा मिलेगा। नमन। और बात करते हैं तुला राशि। तुला राशि वालों के लिए बुधदेव नवम और द्वादश भाव के स्वामी और ग्यारहवें भाव singh rashi में संचरण करें। ये लाभ का भाव है, ये इच्छाओं का भाव है, मित्रों का भाव है, इसलिए बुधदेव का गोचर तुला राशि के जातकों के लिए विशेष लाभकारी रहेगा। कार्य क्षेत्र में जहाँ नौकरी का क्षेत्र है, चाहे कारोबार का क्षेत्र है, सफलता लाभ खुशी का संकेत है। व्यवसाय में अच्छा लाभ मिलेगा। जो व्यक्ति यात्रा संबंधी कोई काम करते हैं, व्यापार का, जैसे सेल्स है, मार्केटिंग है, ऐसा कोई कार्य करे, कार्यशील पदोन्नति है, प्रोत्साहन और लाभ है। सेल्स प्रचार, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट में जुड़े कार्य में अच्छा मुनाफा होगा। कम प्रयासों के बावजूद भी अच्छा लाभ मिलेगा। आमदनी में वृद्धि होगी, सोशल सर्कल बढ़ेगा।
अपने दोस्तों को मिलने का मौका मिलेगा, अपने दोस्तों का सहयोग भी आपको मिलेगा। कला, संस्कृति, धर्म से जुड़े लोगों के लिए ये समय पूर्णता उनके पक्ष में। सरकारी कर्मचारियों को अपने वरिष्ठ अधिकारियों से प्रोत्साहन और पुरस्कार मिलेगा। पारिवारिक दृष्टिकोण समय मनोनुकूल फलों की प्राप्ति का संकेत है। जीवन साथी मधुर संबंध बनेंगे, दाम्पत्य जीवन अनुकूल रहेगा, व्यर्थ के मतभेदों से छुटकारा मिलेगा, वरिष्ठ जनों का प्यार मिलेगा, बड़े भाई बहनों का साथ मिलेगा। तो समय बड़ा अच्छा है, लक्ष्य को पूरा करने में आप सक्षम रहेंगे। क्या उपाय करें? तुला राशि वालों, सरदार अनुसार साबुत मिश्री गरीब निर्धन नौ वर्ष की कम आयु की कन्या को दान में दें और कैरियर कारोबार संबंधी परेशानी के निवारण के लिए बुधवार दिन हरी चूड़ियां किन्नर को दान में देना शुभ रहेगा। नमस्कार। और बात करते हैं वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले बुधदेव अष्टम और एकादश भाव के स्वामी और दसम भाव singh rashi में संचरण करेंगे। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए बुधदेव का अष्टम और एकादश भाव का स्वामी दसम भाव में विराजमान होना अस्थिरता का संकेत दे रहा है। कैरियर कारोबार दृष्टिकोण समय आपके लिए थोड़ा कमजोर है। कार्यस्थल पर आपकी छवि की रफ्तार कुछ धीमी हो सकती है, प्रगति कुछ धीमी हो सकती है। जीवन की जो परिस्थितियां है उसके कारण आपके जॉब प्रोफाइल में कुछ बदलाव आ सकता है, कार्य क्षेत्र में परिवर्तन हो सकता है। जो व्यक्ति अपनी नौकरी बदलना चाहते हैं उनके लिए समय ठीक है। दोस्तों की मदद मिलेगी, अच्छी कंपनी में नौकरी भी मिल सकती है। धन से जुड़े मामलों के लिए थोड़ा सतर्क रहना पड़ेगा, अन्यथा बड़ा कोई आर्थिक नुकसान हो सकता है। इसलिए विशेष रूप से पूंजी निवेश करने से बचे, किसी को इस दौरान उधार धन नहीं दे तो अच्छा रहेगा। इस समय अपने घर परिवार या बड़े बुजुर्गों से कोई पैतृक संपत्ति मिल सकती है। जो लोग रिसर्च में है, बीमा पॉलिसी में, चिकित्सा के क्षेत्र में, गुण रहस्य सेवाओं से जुड़े हैं, ऑकल्ट साइंस से जुड़े हैं, उन्हें धन अर्जित करने का मौका मिलेगा। कार्य स्थल में मुनाफा बढ़ेगा, आय के साधनों में बढ़ोतरी होगी, व्यवसाय संबंधी परेशानी का निवारण होगा, भविष्य संबंधी योजनाएं बनेगी, आकस्मिक धन लाभ के अवसर बनेंगे। इस समय अवधि में उच्च अधिकारियों के साथ बनाकर रखना बहुत जरूरी होगा। किसी भी प्रकार के वाद विवाद से बचे। पारिवारिक जीवन में लड़ाई झगड़ा और कलह नहीं हो, समझौतावादी नीति अपनाएं। रिश्तों को संभाल कर रखें, अपने मन के विचारों की सकारात्मकता बना के रखें, स्वास्थ्य के लिहाज से सतर्क रहें। उपाय क्या करें? सरदार साबुत मसूर सफाई कर्मचारी विधवा महिला को दान में दीजिएगा। हर मंगलवार को कष्ट कम आएगा। बात करते हैं अब धनुराशि। धनुराशि वाले बुधदेव सप्तम और दसम भाव के स्वामी को नवम भाव singh rashi में गोचर करेंगे। बुधदेव का ये गोचर आपके लिए काफी सकारात्मक और आशावादी रहेगा। आत्मविश्वास बढ़ेगा। व्यवसाय में नई नीतियों को पेश करने के लिए अनुकूल समय। व्यवसाय को बढ़ाने के लिए धन का लेन देन लाभदायी रहेगा। धन संबंधी मामलों और निवेश के लिए समय अनुकूल है। किसी वरिष्ठ व्यक्ति से मुलाकात व्यापार वृद्धि के लिए फायदेमंद साबित होगी। अकाउंट और फाइनेंस संबंधी कार्यों में विशेष लाभ मिलेगा। यदि आपका व्यवसाय पार्टनरशिप में है तो समय उत्तम है। साझेदारी कार्यों में अच्छा लाभ प्राप्त होगा। आप अपने साझेदार से बेहतर तालमेल होने का संकेत भी नजर आ रहा है। पारिवारिक दृष्टि में बुधदेव का गोचर आपके लिए फायदेमंद साबित होगा। पारिवारिक वातावरण अनुकूल रहेगा, सामाजिक सरोकार बढ़ेगा, रिश्तेदारों से मिलने का सुअवसर मिलेगा और परिवार के साथ यात्रा का योग भी नजर आ रहा है। घर परिवार में मांगलिक कार्य संपन्न होंगे।
पूरे परिवार में खुशी और उत्साह का वातावरण रहेगा। धन राशि वालों के लिए बुधदेव का नवम भाव से गोचर कैरियर और कारोबार आर्थिक दृष्टिकोण अनुकूलता का संकेत दे रहा है। व्यापार व्यापार विस्तार का मौका हुआ मिलेगा और व्यापार संबंधी यात्राओं का योग भी है। समय अच्छा है, क्या करें? हर रोज अपने भाल पर केसर का तिलक करें। गणेश जी के मंदिर में हर बुधवार को दुर्वा अर्पित करें या हर रोज दुर्वा अर्पित करें तो और उत्तम लाभ मिलेगा। नमन। और बात करते हैं मकर राशि। मकर राशि वाले बुधदेव छठे और नवम भाव के समय अष्टम भाव singh rashi में गोचर करेंगे। आर्थिक धनकोष में वृद्धि होगी, परंतु व्यवसाय निर्णय लेते हुए सावधान रहे, तथाकथित मित्रों से सावधान रहे, विवादित सौदों में पूंजी निवेश नहीं करें। कोई व्यक्ति आपके पार्टनर में आ रहा है तो अच्छी तरह जांच पड़ताल दे दीजिए, बीच में धोखा मिल सकता है। कारोबार के मामले पर किसी पर अंधा विश्वास करना मोटा नुकसान होगा, लेकिन धन मिलेगा, परेशान से मुक्ति मिलेगी, कानूनी मसलों को हल करने का अवसर भी मिलेगा। फिर भी कहूंगा कार्य में एकाग्रता बना कर रखें, खान पान पर थोड़ी शुद्धता रखें, मेहनत और परिश्रम का पूरा लाभ व्यापार में देखने को मिलेगा। हाँ, परिवार में तालमेल बना रहे, इस पर आपको काम करना पड़ेगा, नहीं तो तनाव का संकेत है। मित्रों के साथ मानसिक तनाव कम होगा, लेकिन स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही नहीं करें, स्वास्थ्य संबंधी परेशानी है, बाहर का खान पान आपको नुकसान देगा। अपने ऊपर तनाव को नहीं हानि होने दें। वाहन चलाते समय सावधानी बरतें, चोट और दुर्घटना का संकेत भी। ये युवा और विद्यार्थी जो उच्च शिक्षा में अध्ययन रहते हैं या नौकरी कर रहे हैं, उनके लिए समय पूर्णता अनुकूल और लाभ का संकेत दे रहा है। विद्यार्थियों को शिक्षा के समय उत्तम अवसर मिलेगा। ऑकल्ट साइंस की ओर झुकाव बढ़ेगा। क्या उपाय करें? मिट्टी के कुल्हड़ में देसी खांड बन भरकर किसी मंदिर में रख के आ जाए या फिर वीराने में दबा दे। मछलियों को भोजन देना बहुत उत्तम रहेगा। हर रोज सुबह और शाम गजेंद्र मोक्ष स्तोत्र का पाठ सुने या फिर स्वयं करें, कष्ट और परेशानी से छुटकारा मिलेगा। नमन बात करते हैं कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों के लिए बुध पंचम और अष्टम भाव के स्वामी सप्तम भाव singh rashi में संचरण करें। प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ को बैलेंस बैलेंस बनाकर चले तो समय अच्छा रहेगा। व्यापारिक और पारिवारिक जीवन को संतुलित करना बहुत जरूरी है। कुंभ राशि के भाई बहनों के लिए बुधदेव का पंचम और अष्टम भाव का स्वामी को सप्तम भाव में संचरण कारोबार के हिसाब से अनुकूल रहेगा। आप संपर्क सूत्रों का उचित इस्तेमाल करेंगे, आपको अपने व्यवसाय में नई उपलब्धि मिलेगी, परंतु बिजनेस कारोबार के लिहाज से सावधानी अपेक्षित है। किसी नए व्यवसायिक सौदे में हाथ डालने से पहले अच्छी तरह सोच विचार कर पारिवारिक सलाह और विशेषज्ञ की सलाह से काम करेंगे तो लाभ मिलेगा। बुधदेव का ये राशि परिवर्तन कार्य व्यवसाय में प्रयोजन सिद्धि अवश्य दिलाएगा, परंतु थोड़ी सावधानी आवश्यक है। गैर कानूनी कार्य से अपने को दूर रखना बहुत जरूरी। पारिवारिक दृष्टिकोण से समय शुभ और अनुकूल रहेगा। पारिवारिक सदस्यों का सहयोग प्राप्त होगा। वैवाहिक जीवन की समस्याओं से मुक्ति मिलेगी। घर में सौहार्दपूर्ण वातावरण रहेगा। मित्रों और भाई बंधुओं के साथ अच्छे संबंध बनेंगे। स्वास्थ्य के लिए थोड़ा सा सतर्कता का संकेत है। स्वास्थ्य में लापरवाही नहीं करें। क्या उपाय करें? चींटियों को हर रोज श्रद्धानुसार भोजन दे। तिल और शक्कर बोरा डालना उत्तम रहेगा। पूरा नमूना है। और बात करते हैं मीन राशि। मीन राशि वालों के लिए बुधदेव चतुर्थ और सप्तम भाव के समय होकर छठे भाव singh rashi में संचरण करेंगे।
युवा और विद्यार्थियों के लिए यह समय महत्वपूर्ण रहेगा। कामकाज, कारोबार, नौकरी, शिक्षा, कंपटीशन के हिसाब से सफलता के उत्तम अवसर मिलेंगे, लाभ मिलेगा, धन लाभ मिलेगा। जो जातक चिकित्सा क्षेत्र से जुड़े हैं उनके लिए इसमें बहुत अनुकूल है, लेकिन किसी प्रकार की वाद विवाद से दूर रहे। प्रॉपर्टी संबंधी बिजनेस में अच्छा मुनाफा मिलेगा। बिजनेस के विस्तार के लिए उच्च अधिकारी का सहयोग भी मिलेगा। संपर्क सूत्रों का दायरा बढ़ने से व्यवसाय में वृद्धि होगी। सहयोगियों का सहयोग अच्छा रहेगा। आर्थिक स्थिति मजबूत होगी, रुका हुआ धन प्राप्त होगा। मेहनत के अनुरूप धन कोष में वृद्धि होगी, परंतु परंतु आपको कार्यस्थल पर हर प्रकार के गॉसिप और राजनीति से दूर रहना होगा। पारिवारिक जीवन में संभल कर चलना बहुत जरूरी। जीवन साथी के संभल कर व्यवहार करें, छोटे मोटे मुद्दे को लेकर विवाद में ना पड़े। आपको शांत होकर पारिवारिक सदस्य से बात को सुनना बहुत जरूरी। जीवन साथी का विनम्र रूप से अपनाना, जीवन साथी का व्यवहार विनम्रता के साथ करें। स्वास्थ्य के प्रति सजग रहे। क्या उपाय करें? किसी भी सौभाग्यशाली महिला को गुरुवार दिन एक पका हुआ पपीता और पीले वस्त्र का दान दे। लगातार चार गुरुवार दीजिएगा, कष्ट परेशानियां छुटकारा। यदि नौकरी में कहीं उठापटक है तो श्रद्धानुसार बेसन के लड्डू सुबह सुबह गाय को अपने हाथ से खिलाएगा, कष्ट कमाएगा। ओम भ्राम भ्रीम भ्राम श राहुए नमः, ये बीज मंत्र आपके लिए अति लाभकारी रहेगा। नमो नारायण। फिर दर्शकों मित्रों साथियों, ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल बुधदेव का singh rashi में प्रवेश का। ये नक्षत्र गणनाओं के आधार पर मेरा निजी आकलन था। न भय न भ्रम न भ्रांति न विवाद न तर्क, शक न उपनयन का अधिकार आपका था। आप कह आप ही का रहेगा, मानो मानो आपकी मर्जी। हाँ, आकलन मेरा था और मेरे से कोई भूल हो गई, दोनों हाथ जोड़कर क्षमा मांगता हूँ। आप सुखी रहे, आप स्वस्थ रहे, समृद्धि से रहे। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। नमस्कार। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए। लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है। लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।